नास्कार दोस्तों राहूल गांधी की भारत जोडो यात्रा अब एक निर्णायक मोड पर पहुँच गई है आज से उन्हें चार दिन के लिए मिल रहा है अपनी बहन प्रियंका गांधी वाडरा का साथ आपके स्क्रींस पर वो तस्वीरे दोस्तों जब आज सुभ है करीब साड़े छे बजे से उनकी बहन प्रियंका गांधी वाडरा इस यात्रा में उनके साथ शामिल हुई यकीनन ये एक ऐसी तस्वीर है जो कॉंग्रिस के कारकरताओं में जबरदस उर्जा भर देगी दोस्तों क्योंकि आपको याद होगा आज से कुछ दिनों पहले राहुल गांधी की मा सोनिया गांधी भी एक दिन के लिए उनकी यात्रा में शामिल हुई थी मगर जाहिद से बात है सोनिया गांधी जो है उनकी तबियत को लेकर कई आशनकाए हैं जिसकी वज़ा से उस यात्रा को वो पूरा नहीं कर पाई थी और कुछ देर के लिए साथ चली थी मगर प्रियंका गांधी वाडरा का उनके साथ में आना कई माइने इसके दोस्तों सबसे पहली बाप भारती जनता पार्टी का प्रचार तंत्रे एक अरसे से प्रचार कर रहा है कि भाई और बेहन के रिष्टे जो हैं वो खराब हो गए हैं मगर राहूल गांधी और प्रियंका गांधी अगले चार दिनों तक इस यातरा को पूरा करने वाले हैं आपको याद होगा देश के सूचना और प्रसारन मंत्री अनुराक ठाकुर ने बिल्कुल उसी अंदाज में देश के घदारों को वाले अंदाज में और एकता कपूर के कचरा सीरिल से इंस्पायर होके बयान दिया था कि अब तक प्रियंका गांधी वाडरा सियात्रा में शामिल नहीं हुई भाई बेहन की रिष्टे बिगड़ गए है और उस वक भी मैंने कहा था कि अनुराप ठाकूर को एकता कपूर के सीरिल्स देखना बंद करना चाहिए मेरी बाई तरफ उपर आप देख रहे हैं प्रियंका गांधी वाडरा और राहूल गांधी एक साथ यात्रा कर रहे हैं नीचे देखिए कि क्या कहा था अनुराप ठाकूर ने सुनिए प्रियंका जी राहूल जी जो यात्रा कर रहे हैं वो भारिज के टुकडे टुकडे करने वाली गैंके साथ कर रहे हैं इसलिए शायद आप उस यात्रा में नहीं चुड़ी है या भाई ने बेहन को यादी नहीं किया है और दोस्तों मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि जिस तरह से प्रियंका गांधी वाढ़ा के आनियसे पहले भारतीय जनता पार्टी के प्रचार तंत्र ने उन पर हमला बोलना शुरू कर दिया था समाना अंतर तोर पर भार्ति-ए जनता पार्टी ने हमले की तमाम मर्यादाओं को पार करना शुरू कर दिया है हसम के मुख्यमंत्री हेमंट विस्सु शर्मा उन्ने ने राउल गान्दी की तुलना सद्धाम हुसेन से करड़ा ली है जियाँ, सद्धाम हुसेन से और यहीं नहीं समानांतर तोर पर मीडिया ने भी उस तरह का प्रचार उनके खिलाफ चलाना शुरू कर दिया है सबसे पहले देखिए दोस्तों ये लड़की ताल ठोक रही है कि राहुल में सद्दाम दिखता है यहीं नहीं आप देख सकते हैं कि आज तक ने भी बाकाइदा उस मुद्दे पर पूरा डिबेट किया है जियां वो बयान जिसे काइदा से मीडिया को पूरी तरह से नजर अंदास कर देना चाहिए था मगर आप देख रहे हैं कितनी तरजीह दी जा रही है वैसे राहूल गांधी की यात्रा को मीडिया इतने तरजीह नहीं देता जब भी उस यात्रा की आलोचना करना होता है जब भी उस यात्रा के बारे में कुछ नकरात्मक बोलना होता है तब जाके उस यात्रा को तरजीह दी जाती है सुनिए क्या कहाता है मनतविस शर्माने तो सुना आपने दोस्तो जायर सी बात है कॉंग्रिस इस बात को लिकर नाराज है कॉंग्रिस की निता क्या कह रहे है वो मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कॉंग्रिस की निताओं का कहना है कि इन मुद्दों को तरजी देना बताता है कि मीडिया किस तरह से निशाना साधरा है कॉंग्रिस के उपर जेराम रमेश का बयान आपके स्क्रीन्स पर आज कई टीवी चैनल्स ने असम के बुख्यमंत्री की राहूल गांधी की दाड़ी पर आपत्ती जनक और अस्वी कारिटिपणियों पर बहस की ये बहुत निराशा जनक और भारा जुड़ो यात्रा के महत को कम करने का प्रयास है इन शानलों को गंभीरता से आत्म निरिक्षर करना चाहिए कि उन्होंने खुद को किस हद तक सीमत कर लिया है मगर मैं कुछ और कहना चाहता हूँ चलिए अगर कॉंग्रिस को लगता है कि राहूल गांधी की दाड़ी के तुलना हेमंत बिश्वरमा ने सद्दाम हुसेन से कर दी गलत बात है मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ आज तक काई डिबेट देखिए और आज तक के इस डिबेट में इस चेहरे को देखिए आचारे प्रमोद कृष्णम ये वही शक्स है जिनोंने लखनव से कॉंग्रिस की टिकेट पर चुना वड़ा था मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि अगर जैराम रमेश को इतनी आपत्ती है कि राहूल गांधी की तुलना सद्दा मुसेन से भाज़पा के नेता कर रहे है या मेडिया सुपारी लेकर उन पर टार्गेट कर रही है तो ऐसे डिबेट्स में कॉंग्रिस या उनके समर्थक हिस्सा क्यों लेते है दोहरी बात मत कीजे जैराम रमेशी दोहरी और दोगली बात करना बंद कीजे अगर आपको लगता है कि राहूल गांधी पर अश्लील हमला किया गया है तो उन डिबेट्स में हिस्सा मत लीजे आपके साथ प्रॉब्लिम क्या मैं आपको बताता हूँ आपके साथ प्रॉब्लिम यह है कि मीडिया की भी आनुशना करनी है मगर आपके जो नेता है वो अपनी शकल दिखाने के लिए इतने भूके हैं इतने भुके हैं कि उन डिवेट्स में भी आपको जाना है तो ये दोहरी बातें तो बिलकुल भी नहीं चलेंगी हाली के दिनों में आपने कुछ आंकर्स का बॉयकॉट किया था जो वाजिब बात है करना भी चाहिए क्योंकि ऐसे दंगाई आंकर्स की कारिकरम में नहीं जान हैं बेराल एक बार फिर मैं रुक करना चाहूंगा राहुल गान्दी की इस भारत जुड़ो यात्रा का आप देख सकते हैं प्रियंका गान्दी का साथ उन्हें मिल रहा है और जैसे कि मैंने बताया मैं दावा कर सकता हूं और पूरे यकीन के साथ कह रहा हूं कि आने वाले दिनों में हमले बहुत तेज होने वाले और आपको लगातार कह रहा हूं जैसे ही राहुल गान्दी महराष्ट में प्रवेश करते हैं तो इनका पालतू न्यूस चैनल इनके पालतू पत्रकार राहुल गान्दी की यात्रा की तुल्ला इमरान खान से करना शुरू कर देते हैं तो प्रियंका गांधी वाड़ा के चार दिन के लिए जुड़ने के बाद ये हमले और तेज होने वाले हैं और हेमंत विस्व शर्मा ने इसे प्रमानित किया है कल मत्रदेश में अपने पहले चुनावी भाषन में राहुल गांधी ने फिर बताया कि उन्हों ने बढ़ाणी अधारजोड़ यात्रा क्यों शुरू की उनका ये कहना था कि सारे रास्ते बंद हो गय थे वह मत्रदेश की झबी पर खड़े थे उनका ये कहना था यहां हमारी सरकार चुनराई थी मगर कुछ बिधायकों को करोड़ रुपए 가र हमारी सरकार को गिरा दिया गया, यानि कि लोकतंत्र बंद, निया पालिका बंद, मीडिया बंद, तमाम संस्थाय बंद हो गई थी जिसकी वज़ा से इस यात्रा की शुरुवात करनी पड़ी, क्या कह रहे हैं राहूल गांदी, सुनिए अच्छा मध्यप्रदेश में हम चुनाव जीत गए, हमारी सरकार थी, और करोणों रुपे लेकर, 20-25 बरश्ट विदायकों को खरीद लिया, और सरकार बना ली मेरा कहना है, हमने भारत जोड़ो यात्रा क्यों शुरू की, क्योंकि सब लोगतांत्रिक रास्ते बन थे, लोगसभा बन, चुनाव का रास्ता बन, मध्यप्रदेश में हम चुनाव जीत के आए, फ्रेस का रास्ता बन, बाकी जो संस्ता हैं, इंस्टिटूशन से हैं, उनको सब को RSS, BJP ने पकड़ रखा है, अपने लोग भर रखे हैं, जुडिशिरी पर दबाव डाल रखा है, कौर्ट्स पर दबाव डाल रखा है, तो हमने सोचा ही की रास्ता है, और कोई रास्ता बचा नहीं है, सडक पे उत्रो, जंता से गले लगो, किसानों की बात सुनो, मजदूरों की बात सुनो, छोटे वियापारियों की बात सुनो, और उनसे सीधा जाके जुड़ जाओ, हमने सोचा भी नहीं था, मैं आपको सच बता रहा हूँ, हमने सोचा भी नहीं था कि इतनी शक्ति, इतना प्यार, इतना सपॉर्ट, हिंदूस्तान के लोग, मध्यप्रदेश, महराश्टरा, केरला, आंध्रा, तलेंगाना, टमिलनाडू के लोग, इस यात्रा को देंगे, तो हिंदूस्तान की सरकार, उससे हाथ मिलाके कहते थी, आपने अपनी जिन्दगी जंडे को दी, आपकी जिन्दगी भर की रक्षा, हिंदूस्तान की सरकार आपकी करेगी, ये रिष्टा था, अब ये रिष्टा, ये पवित्र रिष्टा, इस रिष्टे को नरेंद्र मोदी जी ने तोड़ दिया है, कैसे तोड़ा? नरेंद्र मोदी जी कहते हैं, कि जो भी युवा, इस जंडे की रक्षा करना चाता है, उसे हम छे महीने की ट्रेनिंग देंगे, और चार साल बाद, उसे लात मार के भगा देंगे. मेरा आज की जो बड़ी खबर है, वो ये है कि प्रियंका गांधी वाडरा अपने भाई राहूल गांधी के साथ इस भारत जोडो यात्रा में जोड़ रहे हैं, और जैसा कि मैंने कहा, हमले अब और तेज होने वाले, अगले चार दिन पर हमें निगार रखनी होगी, अगल प्रियंका गांधी वाडरा का जो प्रवेश है, उसने अब इस बात को और पुखता कर दिया है, अब इसार शर्मा को दीजे जासत, नमस्कार स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिये, बहुत आसान है दोस्तों, इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीर विकल्प, इनमें से एक चुनिये, और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये, कर दोस्तों आएंगी बनिये, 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 बनिये,